तारे सितारे वां गराहन अक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और एश्टरो गुरुजी बताते हैं आपकी जन्मराशी का हाल मित्रो आज आपको हम बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल दिनांक 22 सितंबर 2024 रवी बार के दिन का तो आज के देनिक राशी फल के अनुसार आज शुब ग्रहों की द्रश्टिव चंद्रबल के प्रभाव से आज बारा में से पांच राशियां भग्यशाली रहेंगी इन पांच राशी वालों में आज है व्रशब, करक, सिम्ह, व्रश्चिक और धनुराशी वाले लोग वही अन्य राशी वालों के अनुसार आज का दिन सामान ने रहेगा तो मित्रों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल एश्ट्रो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर और बेल आइकान को अवश्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचें आप नित्तिका राशी फल नहीं नहीं ज्यानवर धग जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें तो आज आज आश्वी 17 मिनिट पर होगा आज राहुकाल सायंकाल 4 बच के 46 मिनिट से आरंब हो करके सामके 6 बच के 17 मिनिट तक राहुकाल रहेगा तो आज राहुकाल के दोरान आप कोई भी शुब मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें इस समय अवधी में किसी भी नई वस्तु की घरीदार करने से भी बचें आज दिसा सूल रहेगा पश्चिम दिसा में तो आज के दिन आप पश्चिम दिसा की और मुख करके कोई भी शुब मांगलिक व नया कार्य आरंब नहीं करें पश्चिम दिसा की यात्रा से भी आप बचें यदि यात्रा करना आज आपके लिए अति आव आता हकाल ग्याराहा बचके उन पचास मिनट से आरंब हो करके दोपार बाराहा बचके 37 मिनट तक सर्वस्रेश्ट वशुब महुरत रहेगा इस महुरत में आप कोई भी शुब मांगलिक वश नया कारे आरंब कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तू की खरीदारी आप करना चाह तो मेंसराशी से आरंब करते हैं मेंसराशी वाले जातकों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज जो है अधूरे पड़े काम सुरू करने के लिए दिन काफी अनुकूल है आपका संतुलित व्यभार आपको शुब अशुब हर परिस्तिती में सामंजस्य से बना कर रखने में काफी मददगार रहेगा और सकारात्मक परिणाम भी आपको मिलेंगे किसी गुरु तुल्य व्यक्ति के सानिद में रहना आपको मांसिक सुकुन देगा कोई मन मताबिक कारिय नहीं होता है तो दिल छोटा नहीं करें भावुक्ता की अपेक्छा दिमाग से निरने लें क्योंकि भावनाओं में बाहकर आप कोई गलती कर सकते हैं इसलिए आज भावुक्ता में निरने नहीं लें आज व्यापार व्यवसाय में किसी प्रकार का जोखिम लेने से आपको बचना चाहिए बिजनेस की कारे प्रणाली बहतर होगी आज आपका भाग्य प्रणाली अंक नो है शुब रंग आपका केसर या रंग है आज आपको भाग्यकासा तच्छी आसी प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्रातहकाल इस्नान करने के पश्चात भगवान सूरी नारण की पूजा करें आदी त्यहरदे इ सुसाइटी संबंदी गतिविधियों के लिए जरूर निकालना चाहिए इससे आपका संपर्क का दाइरा बढ़ेगा आपकी जान पहचान बढ़ेगी और आपने जीवन इस्तर को सुधारने के लिए भी कुछ सिध्धानत और व्यापक दृष्टिगोंड रख पाएंगे और यहाँ भी ध्यान रखेगे बहुत अधिक आदरसबाद आपके स्वयम के लिए नुकसान दाई आज हो सकता है प्रेक्टिकल भी होना आपके लिए जरूरी है आज मनो इस्थिती कुछ वेचिलित हो सकती है आज कुछ समस्याएं भी आपको रहेगी इस्ठाप और पर नजर बनाए रखें नौकरियादी में एक्स्ट्रा काम के करण तनाव उत्पन हो सकता है आज आपका भाग्यशाली अंक नो है शुबरंग आपका लाल रंग है आज आपको भाग्यकासाथ 81 प्रतिस्यत प्राप्त होगा आज आपका विशेशुपा इस प्रकार से है प मिथुन राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है आपको अपनी योग्यता के अनुरूप उचीत परिणाम प्राप्त होंगे सिर्फ सही समय पर सही निर्णे लेने की जरूरत है किसी धार में के स्थल अत्वा अपने गुरू के सान्य दिमे रहना आपको मान मानशिक शान्ती प्रदान करेगा किसी व्यक्तिगत समस्या को लेकर चल रही चिंताएं आपकी दूर होगी किसी मित्र अत्वारिस्तेदार की गलत सलाह आपके लिए परेसानी का कारण हो सकती है सतर करें घर के बड़े बुजर्गों की सलाह और मार्ग दरसन पर जरूर अम महसुस कर सकते हैं इसलिए आज सोच समझ करके काम करें आज आपका भाग्यशाली अंक दो है शुबरंग आपका सफेद रंग है आज आपको भाग्यकसा 70% प्राप्त होगा आज आपका विशे सुपा इस प्रकार से है प्राताहकाल इश्नान करने के पश्चाद भगवान स आज का दिन इस प्रकार से है अनुकूल ग्रह इस्थिति आपके लिए बनी हुई है अपनी दिन चरिया में परिवर्तन करके बहतरिन तरीके से कारियों को अंजाम देंगे जिससे मांसिक सुकून बना रहेगा हर बात को गहराई से समझना और उस पर अमल करना आपका सिर्फ धेरी और सांती पुर्ण तरीके से अपने कारियों को अंजाम दे पाएंगे आज सिर्फ उनी कारियों पर ध्यान दे जिने के आप पूरा करने में समर्थ रहें अगर कोई विशेश निर्णई लेने जा रहे हैं तो पहले एक बार पुना सोच विचार अवश्य करे और व्यावसाई कारिय प्रणाली में कुछ बदलाव करने होंगे और फाइदेबन इस्तितिया इससे निर्मित होगी आज आपका भाग गिशाली अंकतीन है शुब रंग आपका पीला रंग है आज आपको भाग एकासां 96 प्रतिसत पराप्त होगा आज आपका विशेश उ पाइस प्रकार से है प्रताहकाल इस्नान करने के पस्चाद भगवान सूरी नारण की पूजा करें और ओम ग्रणी सूरिया इनमा इस मंत्र का 108 बार जाप करें दिन आपका शुब रहेगा अगली रासी है सिम्व राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से है कोई पारिवरिक मसला हल होने से घर का वातावरन सुकून और सांती पूर्ण रहेगा हाला कि यह समय अत्यधिक व्यस्तता और मेहनत वाला समय है आपका उदार और सहज स्वभावी आपकी सफलता का कारण बनेगा बच्चे भी अनुसासन में रहेंगे भाईयों के साथ कुछ बहत होने की स्थिती निर्मित हो सकती है बीती बातों को भूलना आपके लिए बहतर होगा और कारोबार में ज्यादा अपने बजट से ज्यादा फेसा आप नहीं लगाएं इससे आपका कोई बड़ा नुकसान भी हो सकता है आज आपका भाग्यशाली अंक छे है आपका पीला रंग है आज आपको भाग्यका साथ 80% प्राप्त होगा आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्राताहकाल इस्नान करने के पश्चात सूरी नारण देवता को तामबे के पातर से तीन बार अर्गे चड़ावे ओम दिवाकराइन में इस मंतर का पारियों में गती आएगी और आप अपनी योग्यता वा प्रतिभा के द्वारा उसे पूरा करने में सक्षम भी रहेंगे मनोरंजक प्लान भी आप बना पाएंगे और गेर जरूरी खर्चे परिसान आपको करेंगे थोड़ा सूजबूच से काम ले ध्यान रखें कि आपको होगी नोकरी आदी में किसी आफिशील यात्रा की वज़े से अपने घर परिवार में ज्यादा समय नहीं दे पाएंगे आज आपका भाग्यशाली अंकचार है शुवरंग आपका नीला रंग है आज आपको भाग्य कासा 83 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका वि तुला राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से है अपनी दिन चरिया में कुछ नयापन लाने के लिए आप कुछ विशेस योजनाई बनाएं और उनमें काफी हद तक आपको सफलता भी मिलेगी बच्चों से संबंदित कोई खुश खबरी मिलने से मन प्रफु दिन का कुछ समय आध्यात में गती विदियों में व्यतित करें बहतर होगा परिवार से संबंदित कोई भी महतुपुर्ण निरने बड़े बुजरुगों के मारगदरसन में यह समय धेरियों और संयम से व्यतित करने का है फाइनेंस संबंदित कोई भी महतुपुर्ण कार अगली राशी है व्रश्चिक राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है आपके उत्तम प्रयासों से कोई रुका हुआ काम संपन्न होगा जिससे आप अन्य गतीविदियों पर ध्यान दे पाएंगे और अपने व्यक्तिकत मामलों को किसी के समक्ष शेयर आज नहीं करें कोई भी काम गुपत रुप से करने से आपको आशातीत सफलता मिलेगी व्यर्थ के विवादों से दूरी बनाए रखें गलत फ़मी की वज़े से संबंदों में आज खटास उत्पन नहों सकती है व्यवसाई से संबंदित चल रहे विवादित मामलों को सुल जाने का अच्छा समय है अपने आसपास के व्यापारियों से चल रही प्रतिय इस परधा में आपकी जीत सुनिश्चित होगी आज आपका भाग्यशाली अंक अगली राशी है धनु धनु राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज कोई खुश खबरी मिलने से मन संतुष्ट होगा और आप अपने अंदर नया जोस और उर्जा महसूस करेंगे घर में सकारात्मक वातावरन बनाए रखने के लिए घर की अपने उर्जा का भरपूर प्रयोग करें निश्चिति आपको इससे सफलता मिलेगी और इस समय कारे प्रणाली में कुछ परिवर्तन लाने की जरूरत है कुछ पुराने आर्डर अत्वा किसी पार्टी के साथ समस्याएं उत्पन हो सकती है आज आपका भाग्यशाली अंक एक है शुब रंग आपका बादामी रंग है आज आपको भाग्यका साथ 80% प्राप्त होगा आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्रातहकाल इश्नान करने के पस्चा सूरी भगवान की पूजा करें और भगवान सूरी देवता को गुड का निवेद्य अरपि जाएगी अपनी उपलब्धियों को कायम रखने के लिए आपको सुभाव में सोमिताव आदर्स बना कर रखना कामियाबी आपको देगा अपनी योजनाओं को क्रियानवित करने से पहले उस पर एक बार पुनर विचार करना जरूरी है अगर किसी के साथ कोई वादा किया ह तो उसे निभाने का प्रयत न करें विध्यारतियों को अपनी सिक्षा संबंदी गती विधियों में और अधिक मेहनत करने की आवशकता है व्यवसाय में पब्लिक रिलेशन आपके लिए काम के नए इस्तरोत्र उत्पन न करेंगे आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है श अंद अक्षत के द्वारा पूजन करें साथ प्रकार का अनाजदान करें दिन आपका शूब रहेगा अगली राशी है कुम्ब कुम्ब राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा अपनी योजनाओं को समय पर क्रियानिवित कर लें समय और भाग्या आपका सहयोग कर रहा है विशेश वेक्तियों से मुलाकात सार्थक होगी आप अपने वाक्षातुरी से तमाम बाधाओं को पार करत होते हुए आगे बढ़ जाएंगे निश्चिस सफलता प्राप्त करेंगे और ध्यान रखे कि जल्द बाजी में लिया गया कोई फेसला आपके द्वारा गलत भी हो सकता है इसलिए सोच समझ कर के कोई निरने लें घर के वरिष्ठ सदस्यों के मार्ग दरसन और सलाह के अव प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से कि प्रातहकाल इस्नान करने के पश्चात सुर्य नारण भगवान की पूजा करें आदित्य हरदे इस्तरोत्र का पाठ करें दिन आपका शुब रहेगा अगली राशी है मीन मीन राशी वालों के नु तथा उनके मार्ग दरसन को अपने जीवन में जरूर अपनाएं रिस्तों में शक जैसी इस्तिती को उत्पन्न नहीं दें बेतर होगा कि छोटी मोटी नकारात्मक बातों पर ध्यान नहीं दें किसी भी तरह के जोखिम पुरुन कारिये में दिल्चस्पी लेने से आप मुस फलता के योग बनेंगे आज आपका भग्यशाली अंक छे है शुब रंग आपका औरेंज रंग है आज आपको भग्य का साथ 83 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्राता काल इस्नान करने के बस्चात सुर्य भगवान की पूजा कर साथ प्रकार का अनाज दान करें दिन आपका शुब रहेगा तो मित्रो आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह देनिक रैशी फल की जानकारी पसंद आई होगी यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक वशेयर अवश्य करें धन्यवाद जैसरी करशन में तरों फिर मिलेंगे